बड़ी खबर आ रही है, raghav chadha ने एक बड़ा बयान दिया है। शीश महल से आदेश आने के बाद रोज raghav chadha कोई ना कोई बयान देते रहते हैं। कल भी दिया, परसों भी दिया, चूंकि उन्हीं को अधिकृत किया गया। शीश महल की खास उनके ऊपर कृपा है, कुछ बहुत खास कृपा। raghav chadha ने आज बयान क्या दिया है <clears throat> कि जो लोग भी आज विपक्ष का सपोर्ट करेंगे संसद में, वो देशभक्त कहलाएंगे। मगर इतिहास का उन्होंने दे दिया, वो लोग देशभक्त कहलाएंगे। और मतलब जो लोग नहीं करेंगे, इसका मतलब हो गया वो राष्ट्र विरोधी माने जाएंगे या देशद्रोही माने जाएंगे। दूसरा, बड़ा ओवर कॉन्फिडेंस होते हुए और raghav chadha ने और भी ऐसे बयान दिए जो लोकतंत्र में शोभा नहीं देता। लोकतंत्र में सभी बराबर होते हैं, सभी सांसद बराबर होते हैं, उनको बाकायदे बहस करने का, इवन प्रधानमंत्री तक नीचे बैठता है लोकतंत्र में। loksabha में प्रधानमंत्री नीचे बैठता है, ऊपर अध्यक्ष बैठते हैं, loksabha अध्यक्ष। उन्होंने दूसरा बयान क्या दिया है कि इस समय जो है धर्मयुद्ध है। उन्होंने बयान दिया धर्मयुद्ध, और उन्होंने कहा अधर्म और असत्य जो है उसमें BJP चल रही है और खुद को धर्मयुद्ध का माना है योद्धा। उन्होंने कहा जब धर्म आपके साथ हो तो तमाम तरह की ब्रह्मांड की शक्तियां जो हैं वो आपको जिताने में लग जाएंगी। मतलब आज उन्होंने ऐसा बिल्कुल आप समझ लीजिए ओवर कॉन्फिडेंस होते हुए और ऐसे दर्शन पे बोला है जैसे कुछ लोग कभी-कभी ऐसा होता है कि जब ज़्यादा इस तरह बोलने लगते हैं तो उनको आगरा, बरेली या रांची इन सब जगह उनका वो होता है कि कभी-कभी आदमी अपने को स्वयं को भगवान समझने लगता है और आदमी अपने को कंप्लीट समझने लगता है। आज जो raghav chadha ने जिस तरह से बोला है कि धर्म युद्ध है, अधर्म और असत्य BJP के BJP उस पर चल रही है, वो अधर्म की राजनीति कर रही है। और उन्होंने ये भी कहा कि मेरे साथ धर्म है, ये धर्म युद्ध है। जब जब धर्म आपके साथ हो तो, तो इस ब्रह्मांड की तमाम शक्तियां जिताने में लग जाएंगी। ये उन्होंने माना है कि ब्रह्मांड की तमाम शक्तियां उनको जिताने में लग गईं। हकीकत ये है कि तमाम शक्तियां ये सब जगह गए, अभी भी इनको जिताने में नहीं लगे। बीजद इनके खिलाफ गया, ये मिलने भी गए, नीतीश कुमार भी गए थे विपक्ष की एकता के लिए, YSR की पार्टी इनके खिलाफ है, तमाम दल इनके खिलाफ, एआईडीएमके इनके खिलाफ है।
शिवसेना का शिंदे गुट पूरा पूरा खिलाफ है, अजीत पवार की लॉबी भी इनके खिलाफ है, तो कौन इनके साथ है? तेलुगु देशम भी इनके खिलाफ है, बसपा भी इनके समर्थन में नहीं है। तो इन्होंने जो कहा कि तमाम ब्रह्मांड की तमाम शक्तियां, तो ना इतने बड़े नेता हैं, बहुत छोटी सी जगह दिल्ली में इनकी सरकार है, वो भी वो पूर्ण राज्य उसको ना समझिए। तो आज जो भी ये बोल रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि ये ओवर हो गए हैं और एक प्रकार से हार से पहले आदमी दर्शन में चला जाता है, या जब कहीं मातम आने को होता है तो थोड़ा सा लोग दार्शनिक हो जाते हैं। दूसरी एक चीज़ बड़ी वो है कि इनके कुछ बयान बड़े ऐसे हैं जैसे टीनेजर्स बच्चे बोलते हैं। अभी इन्होंने कहा था कि उनको लोग, उनको kejriwal जी को तमाम बरसों से, दशकों से लोग इतना स्वागत करते हैं, चूम लेते हैं उनको। अब बताया कि बहुत उनको प्यार करते हैं और कई ऐसे शब्द बोले, बोले पाप जो है, लोग पाप में लगे हुए हैं और मैं पापियों के खिलाफ हूँ, इस तरह से मतलब तमाम ऐसे शब्द बोले कि जो टीनेजर्स वाले जो कि राजनीति में शब्द नहीं बोल बोले जाते। एक शब्द उन्होंने और बोला था, नपुंसक। राजनीति में ये शब्द संसद के उससे बाहर है। एक बार चौधरी चरण सिंह ने जो गृह मंत्री थे, पार्लियामेंट में 1979 में बोल दिया था, तो मोरारजी देसाई ने चौधरी चरण सिंह को पार्टी से, उसे पद से हटा दिया था, मंत्री पद से। बाद में पार्लियामेंट में उन्होंने कहा था कि चरण सिंह तुमने शब्द गलत बोला था, नपुंसक। इतने से शब्द पे इतना बड़ा डिस्प्यूट हुआ था, गवर्नमेंट चली गई थी। नपुंसक शब्द नहीं बोला जाता, नपुंसक भी पता नहीं क्या है। इधर सात आठ महीने से इनको पता नहीं कौन सी एक खुमारी चढ़ी हुई है, इस तरह के शब्द कहना पाप। उनको अरविंद kejriwal को बहुत लोग प्यार करते, चूम लेते, गले लग जाते, सिर्फ kejriwal की फैमिली को ही कहते हैं और kejriwal के लिए कहते हैं। तो ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है और सबको ही पापी बताते हैं। आज भी इन्होंने बोला कि उनको लोग बड़ा प्यार करते हैं, ये सब, ये सब इनकी प्यार, मोहब्बत, नपुंसक, पाप, ये पता नहीं कहाँ से इनको चार पाँच महीने से ये पता नहीं किस धारा में बह रहे हैं, किस हवा में बह रहे हैं या किस नई व्यवस्था में प्रवेश किए हैं कि ये नए शब्द इनके उस पे आ गए। जैसे कोई टीनेजर बच्चा नहीं कहता उस तरह से। आज Sanjay Singh जी ने भी बहुत कुछ बोला, बोले वो बिल गिर जाएगा। खुद पार्लियामेंट में है नहीं, एक सदस्य है उनका, और एक सदस्य क्या चना बाहर फोड़ सकता है?
और बातें इतनी बड़ी हैं कि पूछे नहीं। तो जो भी ये raghav chadha कह रहे हैं, अब चूंकि उनको इसलिए नहीं कुछ कहा जा सकता है कि एक रंग महल का उनके ऊपर आशीर्वाद है और विशेष दया दृष्टि है उनके ऊपर। कुछ भी अगर होता है, kejriwal जी कहीं मुसीबत में होते हैं तो एक आदमी जरूर आके बयान देने आता है, raghav chadha. ऐसा भी कहा जाता है कि एक एग्रीमेंट है या कुछ इंटरनल एग्रीमेंट है कि अगला चीफ मिनिस्टर के लिए उनको पंजाब के लिए पहले से तय कर लिया गया था। अगर यहाँ पर भी उनको कुछ होता तो उनको यहाँ पर भी बनाया जाता चीफ मिनिस्टर, लगे हुए हैं यहाँ पर भी। अब देखिए kejriwal जी हालांकि इधर कुछ रुष्ट भी हो गए थे, उन्होंने एक बार अभी raghav chadha ने बड़ी फोटोआं खिंचाई थी परिणीति चोपड़ा के साथ, वो फोटोआं डलवाई सब उसमें। तो kejriwal जी ने भी क्या किया, तुरंत ही उद्धव ठाकरे के लड़के को बुला के अपने घर पर आदित्य ठाकरे के साथ इतनी शानदार फोटो खिंचाई कि पूछे नहीं। वो जो उनका स्मार्ट लड़का है, शायद आदित्य ठाकरे ही नाम है उसका। तो ये सब है, ये क्या है, ये किचन कैबिनेट के उनके वो हैं और raghav chadha. मगर आप देखिए raghav chadha से आपका कितना नुकसान हो रहा, तमाम नेताओं को चांस नहीं मिल रहा है, जबकि इनसे ज़्यादा बड़ा सीनियर मान है, मगर मान को उतना प्रेफरेंस नहीं मिल रहा, तमाम लीडर नेताओं को नहीं मिल रहा। अब raghav chadha इनकी आंखों के तारे हैं और raghav chadha के रोज आना बयान, और ये झूठ इतना बोलते हैं कि कौवा ने उस दिन काट लिया। अब इनके साथ दो चार लोग लगे रहते हैं, कोई कौवा नहीं हो, ये खुले की जगह बंद उस पर ही बयान दे रहे हैं ताकि इनके कोई काला कौवा ना काट खाए। तो इनके झूठ का आप यहीं से, जो आदमी खुद को भगवान समझ रहा हो, अपने को धर्मयुक्त समझ रहा हो, दूसरे को, तो इसका मतलब आप समझ लीजिए कि मैं फिर कहूँगा कि अगले आदमी को अगर पंजाब की जगह से की जगह आगरा, रांची, बरेली, इन जगह भी अगर चुनाव लड़े तो यहाँ से भी अगला जीत के आएगा, आगे चल के राष्ट्रीय राजनीति में मजबूत पोजीशन कर सकता है। अगला पंजाब का लीडर नहीं है, इन तीन शहरों का भी लीडर है। मैं अजय पत्रकार।